हेलो, कैसे हैं आप लोग? आज आपके लिए है बड़ा मज़ेदार वीडियो, पहचान गए होंगे। वीडियो होने वाला है, अगर आप परेशान हैं dry skin से तो छुटकारा ये देगा। तो चलिए वीडियो एंजॉय करते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल kudratcare में और मैं हूं मोनिका। आज मैं आपको बताने वाली हूं dry skin यानी रूखी सूखी त्वचा से अगर आप परेशान हैं तो उससे छुटकारा आप कैसे पा सकते हैं। दोस्तों, बहुत सारे प्रश्न आते हैं आपके कि रूखी त्वचा तो है लेकिन पिंपल्स भी हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ एक बहुत ही अमेजिंग फेशियल। जैसा कि आपने शुरू में देख ही लिया है, आज का शो स्टॉपर है हमारा वैसलीन। वैसलीन का वीडियो बहुत सारे देखे होंगे, फेस पैक बहुत सारे बनते हैं, पिंपल्स कैसे हटाएं, ओपन पोर्स कैसे ठीक करें, ब्लैक हेड्स वाइट हेड कैसे रिमूव करें। बट I am sure कि आपने vaseline facial कभी नहीं देखा होगा। ये मैंने एक्सपीरियंस किया है। मैंने सर्दियों में, यानी ये सर्दियों के दौरान ये वीडियो शूट कर रहे हैं हम ट्वेंटी सेकेंड ऑफ जनवरी, तो आपको मिलेगा ट्वेंटी थर्ड को I think. तो अभी मैं रिसेंटली शूट कर रही हूँ ये वीडियो और एक्सपीरियंस बता रही हूँ कि vaseline facial जो है ये आपकी रूखी त्वचा अगर है, पिंपल्स भी हैं, कील मुहासे भी हैं, सबको ठीक करेगा। तो आज हम देखने वाले हैं बहुत ही छोटू सा एक फेशियल। वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप फटाफट से कर लीजिए और साथ ही साथ नोटिफिकेशन का बेल आइकन बटन जो होता है उसको ज़रूर प्रेस करें, क्योंकि वीडियो जो बन रहे हैं ना वो आपकी पसंद से बन रहे हैं, आपके हिसाब से ऑन डिमांड वीडियो चल रहे हैं, फटाफट से शूट हो रहे हैं, फटाफट से एडिट हो रहे हैं और फटाफट से हम अपलोड कर दे रहे हैं। तो चलिए अब शुरू करते हैं। आप बस स्टेप्स जो हम करने वाले हैं आप ध्यान रखिए बस उनका, और मुझे बताते भी जाएं कि आपको वीडियो किस टाइप के लग रहे हैं। तो चलो हो जाते हैं शुरू। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने बहुत सारा मेकअप किया हुआ है। तो मेकअप उतारने के लिए आप क्या करते हैं, वैसलीन के बहुत सारे यूजेस मैंने वैसे आपको बताए हैं, तो मेकअप रिमूवर का काम भी वैसलीन करता है। तो आपने क्या करना है, इतना वैसलीन आपको लगेगा एक बार में। इस तरह से वैसलीन ले लिया है हमने, पूरे चेहरे पे आप लगाएं, बहुत अच्छे से मेकअप रिमूव हो जाएगा आपका। और इसके बाद हम करेंगे अपना क्लींजिंग। फेशियल में सबसे पहला स्टेप होता है क्लींजिंग का, लेकिन मैंने मेकअप किया हुआ था तो मुझे वो मेकअप उतारना था पहले, तो इसलिए मैं वैसलीन का ही यूज़ कर रही हूँ।
बट ये बात है कि आपका स्किन, आपका जो चेहरा है, अगर आप इससे फेशियल करेंगे तो डेफिनेटली इमीडिएटली आपको रिजल्ट दिखेगा और आपको लगेगा कि आपके जो डेड स्किन है वो सारी निकल गई हैं। अब हम लेंगे एक वेट टिश्यू, आप कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं, आप गीले कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये आप देखिए मेरे चेहरे पे कितना सारा मेकअप था, तो वो सारा इस तरह निकल जाता है। ये बहुत अच्छा मेकअप रिमूवर का काम करता है। अगर आपने मान लीजिए कि ये वाला स्टेप नहीं करना है, मतलब आपने कोई मेकअप नहीं किया है, वैसे ही क्लीन है आपका चेहरा, तो आपका पहला स्टेप होगा क्लींजिंग। अभी है हमारा पहला स्टेप जो फेशियल का होता है। आपको सबको पता है कि फेशियल के जो स्टेप्स होते हैं वो हम अपने हिसाब से डिसाइड करते हैं। कुछ लोगों के फेशियल में तीन ही स्टेप होते हैं, कुछ लोगों के फेशियल में पांच स्टेप होते हैं, चार होते हैं। स्टीम पूरी तरह से ऑप्शनल है, आप चाहें तो आप स्टीम लें, आप चाहें तो आप स्टीम ना भी लें, आपकी मर्जी है। सर्दियों में वैसे भी मुझे लगता है कि स्टीम नहीं लेना चाहिए, क्योंकि स्टीम जो होता है उससे हमारा चेहरा हो जाता है थोड़ा सा ड्राई, स्किन थोड़ी खिंच जाती है। क्लींजर बनाने के लिए इस तरह से लेना है हमने थोड़ा सा वैसलीन। बहुत इजी है, बहुत आसान है। और ये वाला फेशियल जब हम कर रहे हैं तो आपने पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। पानी की जगह हम वेट टिश्यू या वेट कपड़े का इस्तेमाल करेंगे। आपके पास अगर वेट टिश्यू नहीं है तो आपने डरना नहीं है, एक बाउल में थोड़ा सा पानी ले लीजिए, कोई भी टावल वगैरह कुछ भी आप उसमें डिप करें और इस तरह से निचोड़ के आप उसको यूज़ कर सकते हैं। तो परेशान ना होएं कि मैंने बताया था कि वेट टिश्यू लेना है, हमारे पास तो वेट टिश्यू है नहीं। वैसलीन। दूसरी चीज़ हमने इसमें डालनी है एलोवेरा जेल, बहुत थोड़ा सा डालें। अगर आपने बहुत समय से फेशियल, स्क्रब या ऐसा कुछ नहीं किया तो क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा रखें, नहीं तो आप अपने मुताबिक क्वांटिटी रख सकते हैं, कोई परेशानी नहीं है। एलोवेरा मैंने पतंजलि का यूज़ किया, आपके पास जो है आप वो इस्तेमाल करें। इस तरह से अपने हाथों में अच्छे से लगा लें और अपने चेहरे पे करें दो से पाँच मिनट मसाज। अब हम जब मसाज कर रहे हैं तो मैं आपको बता देती हूँ कि अगर आपकी स्किन बहुत ज़्यादा टैन हो गई है, एक काली सी परत जम गई है, तब आपने स्टीम जब लेना है उसमें आप थोड़ी सी गुलाब की पंखुड़ियाँ ज़रूर मिलाएं। अगर कील मुहासे बहुत ज़्यादा है तब आपने नीम की पत्तियाँ उस गर्म पानी में डालनी है तो उसका स्टीम लेना है। ये है स्टीम के लिए आपको ऑप्शन।
अब आप देख सकते हैं कि दो से पाँच मिनट हो गए हैं मुझे मसाज करते हुए। अब है हमारा दूसरा स्टेप, और दूसरा स्टेप हमारा होता है हमेशा स्क्रब। हमेशा याद रखिए, स्टीम आप स्क्रब से पहले भी ले सकते हैं, बाद में भी ले सकते हैं। जिन लोगों को पिंपल्स की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा है वो स्क्रब जब हम करते हैं उसके पहले स्टीम लें, उसके बाद आप स्क्रब करें। जिनकी स्किन नॉर्मल है, वैसे ही टैन हटाना है तो वो कैसे भी कर सकते हैं, आपकी मर्जी है। फिर से आपने लेना है वैसलीन। अब आपको लग रहा होगा कि ये मैडम आज हमारा पूरा वैसलीन का बॉटल ख़त्म करेगी, लेकिन इस बार वैसलीन ज़्यादा नहीं लेना है हमने, बिल्कुल थोड़ा सा लीजिए, इतना सा। और इसमें आपने मिलाना है इतनी सी चीनी, थोड़ी सी चीनी, बिल्कुल थोड़ी सी, दो चार दाने। इस तरह से दोनों हाथों को लबेड़ लें अच्छे से और फिर अपने चेहरे पे हल्के हाथों से आपने लगाना है। स्क्रब करते दौरान आपने ध्यान रखना है कि आपने बिल्कुल भी हाश नहीं होना है, ऐसे फास्ट स्क्रब नहीं करना है, प्रेशर ज़्यादा नहीं देना है, बिल्कुल हल्के हाथों से करें आप। जब भी हम कोई स्क्रब वगैरह करते हैं तो आपने लिप्स नहीं छोड़ने हैं, लिप्स का एरिया ज़रूर स्क्रब करें, क्योंकि लिप्स पे भी डेड स्किन हो जाती है। लिप्स को भी अगर आप देखेंगे तो ऐसे क्रैक्स आ जाते हैं उसमें, तो इस फेशियल से आपके लिप्स की परेशानी भी ठीक हो जाएगी। मुझे मसाज करते हुए हो गए हैं फिर से दो से पाँच मिनट। जो मैंने स्क्रब किया है वो दो से पाँच मिनट कर लिया है। मैं स्टीम नहीं लेती हूँ क्योंकि मेरी स्किन पे कील मुहासे भी नहीं है और इतनी टैन भी नहीं थी स्किन, और साथ ही साथ आ, मतलब मुझे ऐसा लगता है कि बहुत ड्राई हो जाती है उससे मेरी स्किन, तो मैं बहुत ज़्यादा स्टीम नहीं लेती हूँ। इनफैक्ट मैं आ, मतलब दो तीन महीने में एक ही बार स्टीम लेती हूँ। तो ये हो गया है। अब है हमारा तीसरा जो स्टेप, वो है मसाज भी करेंगे और पैक भी होगा। वो मैंने क्या किया है, कुछ नहीं है, ऐसे ही हाथों को पानी वानी कुछ नहीं लगाना है आपने। आपने ले लेना है मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर नहीं है तो आप चावल का आटा भी ले सकते हैं। ये मैंने एवरीडे का नेस्ले का ही मिल्क पाउडर लिया है, आसानी से कहीं भी मिल जाएगा। वैसे मैं लिंक भी दे दूंगी। तो मैंने मैं मोस्टली अपना सामान अमेज़ोन से लेती हूँ, तो अमेज़ोन पे मिलती हैं ये सारी चीज़ें। थोड़ा सा आप इस तरह से करें और अब आपने क्या करना है, अपने चेहरे पे हल्के हाथों से करनी है मसाज, ताकि वो मतलब ऐसा नहीं कि वो गिरने लगे और ऐसा भी नहीं कि बहुत ही हार्ड लगने लगे आपको।
जब आप मिल्क पाउडर लगाते हैं तो याद रखिए थोड़ा सा खुरदरापन लगेगा आपको, क्योंकि आपने उसमें पानी नहीं मिलाया है डाइल्यूट करने के लिए, सिर्फ वैसलीन है हमारे पास, चीनी है, जो उसकी एक लेयर हमारी स्किन पे बना देगी। अब अगर आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा कील मुहासे हैं तब आपने क्या करना है, इसके ऊपर एक लेयर आपने लगानी है एलोवेरा जेल की। मेरी स्किन पे कील मुहासे तो नहीं है, लेकिन स्किन इतनी ड्राई रहती है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो उसके लिए एक और तरीका होता है जिन लोगों की स्किन बहुत ज़्यादा ड्राई है कि आप लोगों ने इस वाले पैक के ऊपर क्या लगाना है। तो आपने क्या लेना है, Rose Water. मैं यहाँ नेचर्स तत्वा का ले रही हूँ, आपकी मर्जी है, आप अपने दिल से पसंदीदा ब्रांड चूज़ करें, आप उसका लें। मैं बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ कि आप यही लें, लेकिन इसकी एक ख़ास बात है कि इसकी खुशबू बड़ी अच्छी आती है। जब खुशबू आती है तो मुझे ऐसा लगता है कि प्योर होगा शायद। इसका भी लिंक दे दूँगी, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रही हूँ कि आपने यही लेना है। आपने क्या करना है, हल्के हाथों से स्प्रे कर लेना है अपने पूरे चेहरे पे। अब इसको दो से पाँच मिनट आप ऐसे ही फिर से मसाज करनी है। जैसे ही आपने Rose Water मिक्स किया है इसमें, वो एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। जब वो सॉफ्ट हो जाता है तो मसाज करना आसान होता है। आप चाहें तो Rose Water थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। अब मैं बताती हूँ जिन लोगों के ओपन पोर्स हैं, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, उन्होंने क्या करना है। उन्होंने ले लेना है इस तरह से गीला कपड़ा। आप वेट टिश्यू ले सकते हैं, गीला कपड़ा ले सकते हैं। ओपन पोर्स मोस्टली इन एरियाज में ज़्यादा होते हैं, ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स भी ये वाले एरियाज में ज़्यादा होते हैं या टी जोन में होते हैं। आपने इस तरह से गीला कपड़ा जो लिया है उससे पूरा प्रेशर दें और जो भी यहाँ आपके डस्ट पोल्यूशन है वो सारी निकल जाएगी। थोड़ा दबा के आप पूरा क्लीन करें नोज़ का एरिया। अब मेरे तो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स है नहीं तो शायद आपको नहीं दिखेगा, लेकिन जब आप ये विधि करेंगे तो आपको रिजल्ट दिखेगा। तो थोड़ा सा प्रेशर देके इस तरह से आपने वो आपके white heads black heads remove कर देने हैं। लेकिन वैसलीन जो होता है उससे सॉफ्ट हो जाती है स्किन, जब हम ऐसे प्रेशर देते हैं तो वो ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स सारे निकल जाते हैं। उसके बाद अपने पूरे चेहरे को अच्छे से कर लीजिए आप गीले कपड़े से, पानी नहीं मारना है आपने, अच्छे से इस तरह से क्लीन कर लेंगे हम।
और आपके लिए बहुत ज़रूरी एक प्रिकॉशन है, वो ये है कि vaseline facial करके आप धूप में कभी ना जाएं। हमेशा याद रखिए कि vaseline facial अगर आपने करना है तो आप रात को सोने से पहले करो। आपने देखा होगा कि हार्डली 10 मिनट हमने लगाए हैं इसमें। बहुत छोटी सी विधि है, इजी है, आसान है, कुछ भी डिफ़िकल्ट नहीं है। ऑप्शन मैंने आपको बता दिया है। अब मुझे पता है आप लोग बोलेंगे कि हमारे पास एलोवेरा जेल नहीं है तो हम क्या करें। कोई बात नहीं, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। एलोवेरा जेल अगर आप इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो कोई बात नहीं। कुछ लोगों को एलोवेरा से एलर्जी होती है तो आप चाहें तो आप एलोवेरा की जगह पे Rose Water डाल सकते हैं, और जिन लोगों को सूट करता है वो एलोवेरा की जगह पे दही भी डाल सकते हैं, लेकिन दही का इस्तेमाल dry skin वाले ना करें तो बेहतर होगा। जिन लोगों की स्किन ड्राई है, एलोवेरा जेल नहीं इस्तेमाल करना चाहते, वो मलाई का इस्तेमाल अगर आप करते हैं या कोकोनट मिल्क का इस्तेमाल करते हैं एलोवेरा की जगह पे, तो आपको फ़ायदे ज़्यादा होंगे। इसके बाद बचा है हमारा एक लास्ट स्टेप, जो करके आपने सो जाना है <laughs> क्योंकि मैं पहले ही बता चुकी हूँ आपको कि आपने ये वाला फेशियल करके धूप में बिल्कुल नहीं जाना है। आपने लेना है एलोवेरा जेल। एलोवेरा के ऑप्शंस मैंने अभी आपको बताए हैं कि एलोवेरा जेल पे की जगह पे आप क्या-क्या ले सकते हैं। तो मैं लूँगी एलोवेरा इस तरह से, इतना सा, ज़्यादा नहीं लेना है। ये है हमारी नाइट क्रीम और हमने वैसलीन भी लिया है, बिल्कुल थोड़ा सा, ताकि आपको ऐसा चिप चिप ना लगे इससे। इसको इस तरह से आपने हथेलियों के बीच में थोड़ा सा गर्माइश देनी है और अपने चेहरे पे मालिश नहीं करनी है, बस उसको लगा के इस तरह से हम छोड़ देंगे और आप रात भर इसको अपने चेहरे पे लगा रहने देंगे। तो अब मुझे बताइए कि आपको ये छोटू सा फेशियल लगा कैसा, और इतना वीडियो देख लिया है, अब लाइक का बटन दबा दो, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप भी फटाफट से कर लो। किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं आप? और मुझे सलाह देते जाएं कि वीडियो आपको और कौन-कौन से टॉपिक पे चाहिए। मैं कोशिश करूंगी कि आपके पसंदीदा वीडियोस फटाफट से बना दूं। हम मिलेंगे अपने अगले ऐसे ही धमाकेदार नए वीडियो के साथ। तब तक आपने रखना है अपना खूब सारा ध्यान, अपना प्यार मुझ पे ऐसे ही लुटाते रहिए और बाय बाय।